Which has more volume इनमें से किसमें है ज़्यादा volume? Can you tell me the volume of six marble in M L? तो क्या आप सिक्स मार्बल्स का जो वॉल्यूम है वो इन एम एल मतलब मिलीलीटर में बता सकते हैं? Yes, if we make a measuring bottle. हाँ, अगर हम मेजरिंग बॉटल बनाएँगे तो हम इसको मेजर कर सकते हैं। In class fourth you made a measuring bottle for two fifty M L. तो आपने फोर्थ क्लास में बनाया होगा measuring bottle two fifty M L का। Can you think of ways for making a measuring bottle which can measure ten M L, twenty M L, thirty M L, continue sixty M L. मतलब टेन से लेकर सिक्सटी एम एल तक का आप जो है मेजरिंग कर सकते हैं बॉटल में, है ना। डिस्कस विद योर फ्रेंड. तो क्या आप तरीके बता सकते हैं कि किस तरीके से जो एक मेजरिंग बॉटल होती है उसमें आप किस तरीके से ten M L, twenty M L, thirty M L या थर्टी से लेकर सिक्सटी एम एल तक का मेजरिंग कर सकते हैं, है ना। इसको आप अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कीजिए। Tariq and Molly made their measuring bottles. तो तारिक एंड मोली ने अपना एक मेजरिंग बॉटल बनाया है, देखिए यहाँ पर बना हुआ है ना। Tariq had an injection, he used it to make his measuring. तो उसके पास एक इंजेक्शन है और वो उसका मतलब यूज़ करता है इसको मेज़र करने के लिए। मोजी, Molly used an empty medicine bottle. और जो मोली है वो यूज़ करती है कि आ, मतलब खाली जो मेडिसिन बॉटल होती है उसमें भी एक क्वांटिटी लिखी रहती है ना कि टेन एम एल है या ट्वेंटी एम एल, तो उसमें लिखा रहता है। तो जो मोली है वो एक खाली मेडिसिन की बॉटल यूज़ करती है। I took five M L once in my injection, I filled it twice to mark ten M L on my bottle. तो जो आरिक तारिक है वो कह रहा है कि मैं फाइव एम एल एक बार में इस इंजेक्शन में ले लेता हूँ, है ना। I filled it twice to mark ten M L, और टेन एम एल मार्क करने के लिए मैं इसको दो बार यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरे इंजेक्शन में फाइव एम एल वाटर आ जाता है एक बार में। अगर टेन एम एल तक मुझे पहुँचना है तो मैं इसको टू टाइम लेता हूँ, है ना। I use this bottle which measuring ten M L to make my measuring bottle. और मैं ये जो बॉटल है, मोली कह रही है मैं ये एक बॉटल यूज़ करती हूँ, इसका मेजरमेंट ही टेन एम एल है, तो ये मेरे लिए मेजरिंग बॉटल हो गई, है ना। Molly used her measuring bottle to find the volume of five rupee coin. तो मोली जो है वो यूज़ करती है मेजरिंग बॉटल का के फाइंड करने के लिए कि वॉल्यूम ऑफ फाइव रुपीज़ के कॉइन कितने हैं। She she found that nine five rupee coin push up ten M L of water. तो वो देखती है कि जो नाइन फाइव एम एल, ये जो नाइन फाइव रुपीज़ के कॉइन हैं उसको पुश अप करने के लिए टेन एम एल का वाटर चाहिए रहता है। So you can also use nine five rupees coin to make your measuring bottle, go ahead. तो आप भी एक मेजरिंग बॉटल बनाइए और उसमें नाइन फाइव रुपीज़ के कॉइन डालिए, सिक्के डालिए, है ना, और उसमें देखिए कि आपको कितने पानी की ज़रूरत पड़ रही है उसको अप करने के लिए, उसमें वॉल्यूम लाने के लिए, ओके, मतलब पानी कैसे ऊपर आएगा, है ना, उसको देखने के लिए।
Use your measuring bottle to find out. अब आप अपनी भी मेजरिंग बॉटल बनाएँगे तो उसका ये फाइंड आउट करना है। यहाँ पे आपको कुछ दिए हुए हैं questions. What is the volume of six marbles dash M L. अब जब आप एक मेजरिंग बॉटल अपनी बना लेंगे, एक कप ले लीजिए, उसमें मेजरिंग जो है वो लिख लीजिए कि किस हिसाब से, जैसे कि आपने मार्बल डाला, मान लीजिए आपने ज़ीरो से स्टार्ट किया, थोड़ा सा पानी उसमें डाला और आपने उसमें कुछ मार्बल्स डाले, वो कितना ऊपर आया उस हिसाब से आप उसका मेजरमेंट बना लीजिए, साइड में स्केल करके मार्क कर लीजिए और उसके बाद आप उसमें सिक्स मार्बल डाल के देखिए कि कितना एम एल, कितना ऊपर आया वो, है ना। तो एम एल में आप लिख लेंगे इसको। What is the volume of sixteen one rupees coins. अब इसी में आपको सिक्सटीन जो है वन रुपीज़ के जो सिक्के हैं वो डाल के देखना है। अब आपको ये बताना है कि आपकी मेजरिंग बॉटल में कितने एम एल तक पानी ऊपर आया। Now solve this in your mind. The volume of twenty four marble is dash M L. तो अब जो इसको भी सॉल्व करना है, जब आप मेजरिंग बॉटल का यूज़ करेंगे तभी आप इन क्वेश्चन का आंसर दे पाएँगे। ओके, तो मेरे पास तो अभी यहाँ पे नहीं थी कोई मेजरिंग बॉटल ऐसी, तो एक वो भी होता है मेजरिंग कप भी होता है जिससे ऑयल वगैरह ये लोग मेज़र करते हैं, उसके थ्रू भी हो सकता है। अगर आपके पास वो बॉटल है तो आप ज़रूर करके ये देखिएगा। The volume of twenty four marble, तो ट्वेंटी फोर जो कंचे होते हैं वो आप डाल के देखिए पानी में और देखिए कि कितने एम एल तक का वो जो पानी का उछाल आया है, जो वॉल्यूम बढ़ा है वो कितना आया है ना। D the volume of thirty two one rupee coin, तो अब थर्टी टू वन रुपी मतलब बत्तीस आपको वन रुपीज़ के सिक्के डालने हैं उसमें और उसका कितना एम एल आया, कितना पानी का वॉल्यूम आया वो आपको यहाँ पे लिख देना। मतलब ये सारे के सारे आप उसी के थ्रू कर पाएँगे अगर मेजरिंग कप होगा आपके पास तो। First guess and then use your measuring bottle to find out the volume in M L of some other things. अब आपको कुछ और भी गेस करना है कि मेजरिंग बॉटल के through find out the volume in M L of some other thing. अब कुछ और भी चीज़ों की आप लिस्ट बनाइए कि उनका भी आप मेजरिंग बॉटल के थ्रू मेजरमेंट करेंगे। ओके, तो चीज़ें क्या हो सकती हैं, कॉइन हो सकता है, स्टोन हो सकता है, आपका इरेजर, आपका कटर, पेंसिल, पेन, कोई की हो गई जो चाबी होती है ना, वो कोई सी भी चीज़ तो आप इसमें ऐड करके देखेंगे और आप जो वॉल्यूम आया है पानी का कितने एम एल आया है वो आप यहाँ पे लिख देंगे। Okay, so this is your homework for today. Make a measuring cup at home and mark them the volume in M L. Okay, तो आपको मेजरिंग कप बनाना है और उसमें क्वांटिटी भी लिखनी है, एम एल में वो कितना आ रहा है ना, और उसके बाद आप मेज़र करेंगे ये सब चीज़ें और उसके आधार पे ये लिखेंगे। Okay, so this is your homework for today, so do it students.